तो दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं kurta collar cutting. तो इस video में हमने आपको ऐसा फार्मूला बताया है, इस फार्मूले के हिसाब से आप किसी भी साइज़ का kurta collar cutting कर सकते हैं। देखिए, मान लीजिए ये हमारी पेस्टिंग है, तो हमने इसको इस तरीके से डबल कर लेना है। तो डबल करने से पहले आपको ध्यान रखना होगा, जो पेस्टिंग की चिपकने वाली साइड होती है, जो शाइनिंग वाली साइड होती है, वो हमने अंदर रखनी है। इस तरीके से हमने डबल कर लिया है। तो देखिए, अब हम इसकी मार्किंग कर लेते हैं। तो यहाँ से हम एक निशान लगाएंगे सवा inch, one inch and two point, ये देखें। उसके बाद एक निशान यहाँ लगा देंगे सवा इंच का, one inch and two point. इसको हमने सीधा कर लेना है। तो आप इस video को देखकर किसी भी साइज़ का collar cutting कर पाएंगे बहुत ही आसानी के साथ। ये देखें दोस्तों, तो हमने ये तो देख सकते हैं, ये हमारा सवा इंच वाला निशान हो गया। उसके बाद हमने एक निशान लगाना है दो इंच का। ये देखें, इस तरीके से ये दो इंच का निशान आ गया और एक दो इंच का निशान हम यहाँ लगाएंगे। kurta collar के लिए हमने और भी बहुत सारे वीडियोज़ बनाए हैं, पर यह video आपके लिए बिल्कुल आसान होगा। तो इस video में मैंने आपको बहुत ही आसान तरीका बता दिया है। ये देखें, तो ये वाला निशान सवा इंच का हो गया और ये वाला निशान हो गया दो इंच का। तो आपके collar का साइज़ कुछ भी हो सकता है, किसी भी साइज़ का collar हो सकता है आपका, पर मैं सोलह इंच collar के हिसाब से कटिंग करूंगा और आप उसी हिसाब से फार्मूला समझ जाएंगे। तो देखिए, हमारा जितना भी collar होता है, तैयार जितना भी collar है, हम पहले उसका हाफ कर लेंगे, आधा कर लेंगे। अगर आप ये जानना चाहते हैं collar का measurement कैसे किया जाता है और collar कितना रखना चाहिए, तो इस पर भी हमने video बनाया है, तो वो video आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं और उस video का लिंक मैं इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो, तो जैसे कि मान लीजिए हमने सोलह इंच collar cutting करना है, तो सोलह का हाफ करेंगे, तो सोलह का हाफ होता है आठ इंच। हाफ करने के बाद, आधा करने के बाद हमने दो सूत और कम कर देना है, यानी टू पॉइंट कम कर देना है, तो हो गया पौने आठ। तो देखिए, हमने यहाँ पर पौने आठ का निशान लगा देना है। तो इसी तरीके से आपका जितना भी collar है, पहले आप हाफ करें, आधा करें और आधा करने के बाद दो सूत और कम कर दें और उतना ही निशान लगा दें। क्योंकि हम दो सूत इसलिए कम करते हैं, जो हम collar का राउंड शेप बनाते हैं तो उसमें हमारा collar आधा इंच बढ़ जाता है, तो इसलिए हमने यहाँ पर दो सूत कम किया क्योंकि डबल में ये रखा है। तो अब हमको देखना है यहाँ से यहाँ तक कितना है, उसके बाद हम इसका भी हाफ कर लेंगे, आधा कर लेंगे। तो जैसे कि यहाँ से यहाँ तक ये पौने आठ आ रहा है, तो पौने आठ का आधा करेंगे तो होता है चार इंच में एक सूत कम, ये देखें। उसके बाद हमने इस निशान को सीधा करना है इस तरीके से। उसके बाद हम इस तरीके से घुमाएंगे, तो आप ध्यान से देखते रहें। तो देखिए, हमने यहाँ से इस तरीके से यहाँ पर लाकर राउंड शेप बनाना है। तो इस तरीके से हम पहले यहाँ पर थोड़ी देर सीधा रखेंगे, ये देखें, ध्यान से देखते रहें दोस्तों, video में एंड तक बने रहें। हमने यहाँ से एक निशान लगाना है इस वाले निशान से ऊपर के लिए तिरछा करके, ये देखें, इस तरीके से तिरछा करेंगे। तकरीबन सवा इंच का निशान लगाना है हमने यहाँ भी, ये देखें। उसके बाद हमने इस तरीके से इसको इस तिरछा करना है। तो मैं आपको तिरछा करने का भी फार्मूला बता देता हूँ कितना तिरछा करना है। तो आप यहाँ से इस तरीके से पहले सीधा करेंगे ऊपर के लिए, ये देखें। उसके बाद इस निशान से हम बैक लाएंगे यहाँ पर एक इंच। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर हमने इस तरीके से सवा इंच का निशान लगा देना है और हम इस तरीके से ये निशान लगाएंगे। तो अब इस निशान से इधर के लिए हमने सवा इंच रखना है, एक इंच और दो सूत। ये देखें, तो देखिए हमने ये जो राउंड शेप के लिए निशान लगाए थे, यहाँ से हमको निशान लगाना है सवा इंच इस तरीके से। फिर यहाँ भी हमने सवा इंच का निशान लगाना है, फिर यहाँ भी हमने सवा इंच का निशान लगाना है। तो इस तरीके से हम इसका राउंड शेप मिलाएंगे। तो ये देखें दोस्तों, बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है। दोस्तों अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों मैं हूं अकील खान और आप देख रहे हैं AkeeL fashion designer. अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी करें। ये देखें, और अगर आप यहाँ से गोलाई में रखना चाहते हैं तो वो भी मैं आपको बताऊंगा अभी। इस तरीके से हमने यहाँ से कट करना है। ये देखें दोस्तों, तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी ये नोक है। तो अगर आप यहाँ पर गोलाई रखना चाहते हैं, राउंड में रखना चाहते हैं तो वो भी हम आपको अभी बताते हैं। पहले आप इस तरीके से collar को ओपन करके देख सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कितना स्पेशल राउंड शेप आया है। तो आप देखिए हम यहाँ पर गोलाई बनाना शुरू करेंगे। ये देखें, तो आप यहाँ से इस तरीके से इसका कोने को गोलाई कर देंगे। ये देखें तो दोस्तों, ये हो गया गोलाई वाला collar. मैं आपको पास से दिखाना चाहूँगा। तो अब आप पास से भी देख सकते हैं। ये देखें कितना स्पेशल collar cutting किया गया है। दोस्तों आप भी इसी तरीके से कटिंग कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching video.